हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं आयशर मोटर इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। आयशर मोटर इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, स्टैंडर्ड रिजल्ट है, सारी अमाउंट से वो रिजल्ट्स के अंदर करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर three thousand seven hundred eighty one point twenty four crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में लगातार तेजी देखने को मिल जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर two thousand eight hundred eighty seven sorry sixty seven point forty one crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। कंपनी का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर लगातार इनकम में बढ़ोतरी हुआ है, वैसे ही यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंस भी लगातार बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो यार इस कंपनी का नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखने को मिल जाता है six hundred eighty point seven crore rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले लगातार बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो twenty four point eighty seven rupees का कंपनी का एटी नाइन रुपीज़ के आसपास का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले लगातार बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट भाई बढ़िया देखने को मिलता है। ओवरऑल आप लोग इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखने जाओगे तो वहां पर भी कंपनी ने बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट जनरेट किया है, अराउंड 740 करोड़ रुपीस के आसपास का। तो यार बढ़िया कंपनी का रिजल्ट है और इसका इंपैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर आज के दिन बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव भी देखने को मिला। आज एक दिन के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर में ऑलमोस्ट आप लोग बोल सकते हो चार प्रतिशत, चार से पाँच प्रतिशत की तेजी आती हुई देखने को मिली है। आप लोग देखने जाओगे तो यार लोअर लेवल से कंपनी का शेयर, ये एक कैंडल वन आवर्स की है और आप लोग देखने जाओगे तो भाई कंपनी का शेयर एक दिन के अंदर मतलब यहाँ पर ऑलमोस्ट नीचे के लोअर लेवल से बहुत ही अच्छा रिकवर करता हुआ देखने को मिला। ठीक है, अभी यहाँ पर से इस कंपनी को लेकर कुछ चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ। देखो, जो आप लोग इस कंपनी के अंदर आयशर मोटर के अंदर इन्वेस्टेड हो तो आप लोगों को इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए और आने वाले मिनिमम पाँच साल के लिए तो इस कंपनी के शेयर को होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहिए। मेरे को ऐसा लगता है कि इस कंपनी का जो कमर्शियल व्हीकल वाला जो सेक्टर है वो यहाँ पर कंसिस्टेंसी के साथ एक यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो साइडवेज अच्छी तरीके से चल रहा है और धीरे धीरे करके ग्रो कर रहा है। पर इस कंपनी का मोटरसाइकिल जो यहाँ पर टू व्हीलर वाला जो रॉयल एनफील्ड वाला सेगमेंट है ना, वो यहाँ पर कंपनी को यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एक्सेलरेट कर रहा है। अभी तो भाई ब्लॉगिंग व्लॉगिंग का यहाँ पर कामकाज शुरू हो चुका है। यूट्यूब पर आप लोग देखते होंगे क्या रॉयल एनफील्ड वाले बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाएंगे जो यहाँ पर बाइक गैंग आप लोग बोल सकते हो या कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है, बाइक राइडर्स यहाँ पर बोल सकते हो। तो वो लोग यहाँ पर बहुत सारे वीडियोस बनाते रहते हैं। तो यार इसका मार्केटिंग बहुत ज़्यादा तेज़ी से और तेज़ी से फैल रहा है, ठीक है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि यार आयशर मोटर आने वाले तीन से पाँच साल के लिए बढ़िया कंपनी है। इन्वेस्टेड हो होल्ड रखो, इन्वेस्टेड नहीं हो तो आप लोग इस कंपनी के अंदर उनतीस सौ नब्बे रुपये, सत्ताईस सौ सत्तर रुपये और इक्कीस सौ अस्सी रुपये के आसपास खरीदारी कर सकते हो। बिकवाली करना चाहते हो, शॉर्ट टर्म के लिए खरीदा था तो आप लोग यहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो around three thousand three hundred sixty rupees, three thousand seven hundred eighty rupees की प्राइस के ऊपर, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर इस कंपनी के अंदर स्टॉप लॉस लेकर लेकर चलना, और जो लोग इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बस नीचे के लेवल्स के ऊपर खरीदो और इस कंपनी को आने वाले तीन से पाँच साल के लिए भूल जाओ, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Good bye, love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.